नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और जितनी भी सूचनाएं, चारों सूचनाएं बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। एक तो है वीडियो की बहुत बड़ी अपडेट आ गई है प्रतीक्षा सूची को लेकर के। यूपी ट्रिपल एस की सभी भर्तियों में ये लागू हो सकता है। और दूसरी बात है इलाहाबाद HIGH COURT की जो भर्ती चल रही है उसका पेपर का पैटर्न क्या है और stenographer की जो परीक्षा आज हुई है उसमें क्या कट ऑफ हो सकता है, कैसा रहा आज का पेपर, RRB group D का परिणाम कब आ रहा है और इसकी कट ऑफ कब हो सकती है। और इसके बाद में हम लोग बात करेंगे री लेवल की, फिर से बात करेंगे री लेवल की, कुछ नए अपडेट्स हैं, कैसे आप लोग सिंपल सा एक क्लिक करके कैसे आप लोग एक अपनी ज़बरदस्त मनचाही जॉब री लेवल के द्वारा प्राप्त कर सकते हैं। पूरा प्रोसेस बताऊंगा मैं आपको, कैसे 15 दिन के अंदर अंदर आपको मनचाही जॉब, ड्रीम जॉब मिल पाएगी। बहुत बड़ी अपडेट है, लेकिन उसके पहले हम लोग बात करेंगे सबसे पहले वीडियो की। वीडियो भर्ती के छात्रों का इंतजार समाप्त। ये भर्ती है वीडियो 2015 की और चूंकि यूपी ट्रिपल एस सी में जो छात्र हैं यूपी ट्रिपल कई दिन से मांग कर रहे हैं, कई सालों से मांग कर रहे हैं कि यूपी ट्रिपल एस सी प्रतीक्षा सूची जारी करे और यूपी ट्रिपल एस सी प्रतीक्षा सूची जारी करता नहीं है। और इसी क्रम में विद्यार्थी चले गए थे HIGH COURT. वीडियो के विद्यार्थी 2015 वाले वीडियो के जो विद्यार्थी हैं ये HIGH COURT चले गए थे। HIGH COURT की डबल बेंच ने इनके पक्ष में ऑर्डर दे दिया था, लेकिन सरकार फिर चली गई थी सुप्रीम कोर्ट। 2020 से ये मामला सुप्रीम कोर्ट में और 23 नवंबर को महत्वपूर्ण दिन आ गया। 23 नवंबर को इसका जो ऑर्डर है वो सुरक्षित कर लिया गया। 23 तारीख को ऑर्डर सुरक्षित हो गया था और आज इसकी जो लिस्ट है वो जारी हो गई है। फॉर जजमेंट, ये देखिए यहाँ पर लिखा है फॉर जजमेंट। अब इसका जो ऑर्डर है वो कल सुनाया जाएगा। 12 तारीख को इस केस का जो ऑर्डर वो आ जाएगा। लिस्ट जारी हो गई है। ये देखिए आप लोग यहाँ पर 12 तारीख की यहाँ पर डेट पड़ी हुई है। बात वीडियो की नहीं है, ये ऑर्डर मील का पत्थर साबित होगा। यूपी ट्रिपल एस सी की सभी भर्तियों में लागू हो जाएगा। चूंकि 1999 का एक आदेश है जिसमें सिंगल कैडर की जो भर्तियाँ उसमें प्रतीक्षा सूची जारी की जा सकती है। समस्या तब होती है जब एक भर्ती में विभिन्न प्रकार के पद होते हैं, जैसे पीसीएस इत्यादि, कि किसको ऐसा ना हो कि कम नंबर वाला विद्यार्थी एसडीएम बन जाए या डिप्टी एसपी बन जाए और उससे अधिक नंबर वाला जो है नायब तहसीलदार बना रहे। अगर डिप्टी एसपी खाली होगी पद, जो पोस्ट खाली होगी वहाँ पर भरा जाएगा प्रतीक्षा सूची में, इसलिए पीसीएस वगैरह में जारी नहीं होता है। ये आयोग ने ऐसा किया था। फिर 99 में जब मामला कोर्ट में गया था तो ये कहा गया था सिंगल बेंच जो सिंगल कैटेगरी की जो वैकेंसी होती है और यूपी ट्रिपल एस सी से तो ज़्यादातर भर्तियां सिंगल ही निकलती हैं। जैसे लेखपाल की भर्ती निकली तो केवल लेखपाल, वीडियो भर्ती निकली तो केवल वीडियो भर्ती है। तो इसी तरीके से ये आदेश बहुत सारी भर्तियों में लागू हो सकता है और बहुत सारी ऐसी भर्तियां हैं जिनमें 25% 30% पद जो है वो हमेशा रिक्त रह जाते हैं। तो फिलहाल ये जो केस है इसमें सुबह सुबह आपको ये आर्डर सुना दिया जाएगा और उसके बाद में फिर ये थोड़ी देर इसकी परिभाषित किया जाएगा। ये संजीव खन्ना की बेंच है, ऑनरेबल जस्टिस एम एम सुंदरेश। तो ये डबल बेंच है और डबल बेंच ये कल आपको ये सुनाएगी कि वीडियो 2015 के जो विद्यार्थी हैं उनका क्या होगा, नियुक्ति मिलेगी या झटका मिलेगा, जो भी चीज़ें हैं। और चूँकि आप लोगों को यूपी ट्रिपल एस सी के सारे के सारे छोटे बड़े जो के अपडेट हैं वो दिए जाते हैं और इसलिए आप लोग इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक अवश्य कर दिया करें। आजकल आप लोग वीडियो को लाइक नहीं कर रहे हैं और जो छात्र वीडियो को शेयर कर सकते हैं तो शेयर भी कर दें। चलिए अब बात कर लेते हैं एक इंटरेस्टिंग फैक्ट की और रिलेवल की, जिसके बारे में मैंने शुरू में ही वीडियो के बताया था आप लोगों से कि आप लोगों को मैंने कि रीलेवल में आप लोग एक सिंपल सा टेस्ट दे करके अपनी मनचाही जॉब प्राप्त कर सकते हैं, ये तो मैंने आपको पहले ही बताया था। लेकिन मैं आपको बताऊं कि रीलेवल का 800 से ज़्यादा कंपनियों के साथ में टाई अप है और कंपनियों के नाम देखिए यहाँ पर लिखे हुए हैं, अपग्रेड है, बिस्लेरी है, टाटा है, बहुत सारी ऐसी कंपनियां जहाँ पर विद्यार्थियों को जॉब दी जा रही हैं। और एक और मुझे फैक्ट नया मिला कि यहाँ मैं कल नेट पर सर्च कर रहा था और मुझे जानकारी मिली लिंक्डइन पर, जहाँ पर सभी की प्रोफाइल्स रहती हैं कि तिरासी हज़ार से ज़्यादा की जो जॉब है वो खाली पड़ी हुई हैं, वो रिक्तियां हैं सेल्स एंड बिजनेस डेवलपमेंट में। और रिलेवल का अभी अभी फिर से बहुत सारी कंपनियों के साथ में टाई अप हुआ है और जिसमें से 950 से ज़्यादा का बिजनेस डेवलपमेंट के ऑफर मिले हैं रिलेवल को, पचपन करोड़ रुपए पर एनम से ज़्यादा। यहाँ पर आप लोग इन कंपनियों को देख सकते हैं, कंपनियों की सारी की सारी लिस्ट है और रिलेवल के बारे में मैंने पहले भी बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं और आप लोगों को जानकारी दी है कि कैसे बहुत सारे जो छात्र वो जॉब पा रहे हैं। रीलेवल का बेस्ट पार्ट ये है कि रीलेवल से ही आप लर्न कर सकते हैं और रीलेवल में ही आप जॉब भी प्राप्त कर सकते हैं। कैसे जॉब मिलेगी इसके लिए लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप लोग काउंसलर से फ्री में बात कर सकते हैं, शेड्यूल कर सकते हैं किस तरीके से करना है। आप लोग सीधे जाएंगे वेबसाइट में, वहाँ पर ऑप्शन मिल जाएंगे, आप सीधे काउंसलिंग काउंसलर जो है उससे बात कर सकते हैं। तो दिन में पंद्रह मिनट का समय निकाल करके आप लोग काउंसलर से बात कर लें, संतुष्ट हो जाएं। काउंसलर आपको बताएंगे जो, जो बेस्ट एजुकेट, एजुकेटर हैं कि प्रैक्टिकल कोर्स क्या है, असाइनमेंट क्या है, कैसे रिलेवल में आप लर्न कर सकते हैं और कैसे मनचाही जॉब प्राप्त कर सकते हैं। चलिए अब हम लोग बात करेंगे इलाहाबाद HIGH COURT की भर्ती जो आज परीक्षा हुई है। ये आज का पेपर जिसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे निम्नलिखित में से प्राथमिक गतिविधियों को पहचान करें तो HIGH COURT में एक चीज़ है कि पेपर बहुत ज़्यादा टफ नहीं होता है। ये जो ग्रुप सी की भर्तियां हैं, ये चाहे स्टेनो की हो, चाहे ग्रुप डी की हो, चाहे वो ग्रुप सी की जूनियर असिस्टेंट की हो, लेकिन कट ऑफ बहुत ज़्यादा जाता है, ज़बरदस्त जाता है। तो ये प्रश्न है, इन्हें आप लोग देख सकते हैं। बहुत ज़्यादा कठिन पेपर नहीं आया है स्टेनो का, पिछली बार भी लगभग इसी तरीके का पेपर था। हाँ, ग्रुप डी के स्तर का नहीं है, ग्रुप डी से थोड़ा सा थोड़ा सा लेवल ऊपर रखा है। जैसे आप लोग ये एक आध क्वेश्चन देख सकते हैं, ये देखिए, और इसी तरीके से ये वाला है। तो ग्रुप डी में तो इस तरीके के क्वेश्चन नहीं आते हैं, ग्रुप डी थोड़ा सा और आसान होता है। ये जनसंख्या का क्वेश्चन है, मानव विकास सूचकांक, भारतीय राष्ट्रीय मानव विकास रिपोर्ट है। एक और क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से कार्य आपराधिक विधि का उल्लंघन करते हैं? तो यहाँ पर ये रीजनिंग देख सकते हैं, पूरा से क्या आशा है। तो जो पैटर्न है ग्रुप सी का, तो वो वही पैटर्न यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। पिछली बार की जो कट ऑफ थी वो लगभग 80 के आसपास गई थी, 80 के आसपास जनरल की कट ऑफ गई थी। और चूंकि इस बार पदों की जो संख्या है वो काफ़ी ज़्यादा है, चूंकि कट ऑफ में दो चीज़ें बहुत ज़्यादा मायने रखती हैं, एक तो ये है कि पेपर का पैटर्न और दूसरा होता है पदों की संख्या। तो पदों की संख्या काफ़ी ज़्यादा है और जो पेपर का पैटर्न है वो ना तो बहुत ज़्यादा कठिन है ना तो बहुत ज़्यादा आसान है। और स्टेनो के जो ज़्यादा छात्र होते हैं, क्योंकि इसमें स्पेशल योग्यता मांगी जाती है, स्टेनोग्राफी आपको आनी चाहिए, शॉर्ट हैंड आना चाहिए। शॉर्ट हैंड के विद्यार्थी बहुत कम होते हैं, स्किल टेस्ट बहुत कठिन होता है और जो सामान्य विद्यार्थी हैं वो तो आवेदन ही नहीं करते हैं, क्योंकि शॉर्ट हैंड ऐसा नहीं है कि आप टाइपिंग के तरीके से तीन महीने, चार महीने, छः महीने में कर लेंगे। इसके लिए कम से कम विद्यार्थी के पास दो साल का समय होना चाहिए मिनिमम, जो स्पीड बनाने के लिए। और इसकी वजह से जो छात्र होते हैं वो बहुत ज़्यादा पढ़ने वाले छात्र नहीं होते हैं, बहुत ज़्यादा समय नहीं मिल पाता है, तो एक ये भी एक कारण होता है। तो इसकी वजह से जो इसकी कट ऑफ है मेरे अनुसार लगभग 800 पद चूंकि हैं इसमें हिंदी के लिए और 300 के आसपास जो पद हैं वो इंग्लिश टाइपिंग के लिए है। तो इसकी जो कट ऑफ है, जो संभावित कट ऑफ मुझे लगता है कि सामान्य वर्ग की लगभग बहत्तर के आसपास होनी चाहिए, सामान्य वर्ग की बहत्तर के आसपास कट ऑफ होनी चाहिए। देखिए, और अगर हम ओबीसी की बात करें या एससी की बात करें तो हाई कोर्ट की भर्ती में आप लोगों ने देखा होगा कि जो पहला एग्जाम होता है उसमें कभी-कभी तो ऐसा होता है कि जनरल की कट ऑफ कम चली जाती है और एससी, एसटी, ओबीसी की ज़्यादा चली जाती है। आपने देखा होगा हाई कोर्ट में ज़्यादातर, चूँकि रिजर्वेशन बाद में मिलता है, पहले नहीं मिलता है, इसलिए जो सभी का कट ऑफ मैं कहूँगा लगभग बहत्तर के आसपास होना चाहिए, जनरल का भी और ओबीसी का भी। और बाद में जब इनकी टाइपिंग और स्टेनोग्राफी हो जाएगी तब रिजर्वेशन दिया जाएगा, तब आपको अंतर देखने को मिल सकता है। अभी ओबीसी और एससी के छात्रों को झटका जरूर देखने को मिलेगा। तो इसमें वैसे जो पेपर को अगर हम लोग देखें तो ऐसा नहीं है पेपर बहुत ज़्यादा आसान नहीं है कि बहुत ही ज़्यादा आसान हो। ग्रुप डी से तो ऊपर मैंने पहले ही बताया था, थोड़ा सा ऊपर है ये पेपर। इसी कट ऑफ साठ से ऊपर नहीं जानी चाहिए, साठ पैंसठ से ऊपर नहीं जानी चाहिए थी, लेकिन ये ज़्यादा जाएगी। हाई कोर्ट की भर्तियों की कट ऑफ पता नहीं कहाँ से कम से कम दस नंबर ज़्यादा चली जाती है, इसी की वजह से इसमें दस नंबर बढ़ाया गया है, बासठ की जगह बहत्तर किया गया है। अगली जो सूचना है वो है रेलवे ग्रुप डी परीक्षा को लेकर के, जो मुझे पुख्ता जानकारी मिली है रेलवे ग्रुप डी का जो परिणाम है वो पंद्रह तारीख से लेकर के बीस के बीच में जारी हो जाएगा। पंद्रह से बीस के बीच में रेलवे ग्रुप डी का परिणाम जारी हो जाएगा। चूंकि अभी जानकारी भी दी गई थी, एक नोटिस जारी हुई थी जब विद्यार्थियों ने एकजुट अभियान किया था दो दिन पहले।
रेलवे की तरफ से एक नोटिस जारी हुई थी और ये कहा गया था कि जनवरी में विद्यार्थियों का फिजिकल होगा, विद्यार्थियों को बहुत कम समय मिलेगा, इसलिए बहुत सारे विद्यार्थियों के फ़ोन आ रहे थे, कमेंट भी कर रहे थे कि रेलवे ग्रुप डी में कट ऑफ कितनी जा सकती है। क्योंकि कट ऑफ के जितने भी वीडियोज़ हैं वो लगभग सही रहते हैं, काफ़ी विश्लेषण करने के बाद में ही कट ऑफ का वीडियो बनाया जाता है। तो रेलवे ग्रुप डी का जो मेरा अनुमान है कि जिन विद्यार्थियों के बावन से लेकर के छप्पन के आसपास नंबर हैं वो विद्यार्थी रेलवे ग्रुप डी में फिजिकल देंगी। बावन से ज़्यादा मान लीजिए आप, बावन ज़्यादा से ज़्यादा मैंने छप्पन बताया है, मिनिमम बावन है। बावन भी जिन विद्यार्थियों के हैं वो विद्यार्थी फिजिकल की तैयारी करना शुरू कर दें। सभी कैटेगरी के लगभग दस तारीख से इन विद्यार्थियों की दौड़ है, लगभग दस तारीख से, दस जनवरी से, तो बहुत ज़्यादा समय आपको नहीं मिलेगा। बीस के आसपास आपका रिजल्ट आ रहा है और जनवरी के सेकेंड वीक से आपका तुरंत शुरू हो जाएगा दौड़ फिजिकल जो ग्रुप डी की है, इसलिए बहुत समय नहीं मिलेगा। और जिन विद्यार्थियों के बावन से ज़्यादा नंबर हैं, चाहे जिस कैटेगरी के हों, सभी विद्यार्थी सुरक्षित हैं। और अंत में एक बार फिर से आपको याद दिला दूं कि अनअकैडमी का जो प्लेटफॉर्म रीलेवल, यहाँ पर आप लोग एक बार ट्राई अवश्य करें। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स दोनों जगह उपलब्ध करा दी है। काउंसलर से बात कर लें और शेड्यूल कर लें किस तरीके से काउंसलिंग से बात होनी, उसकी लिंक मैंने दिया है कि आपके लिए क्या बेहतर होगा, कैसे रीलेवल से लर्न कर सकते हैं, रीलेवल के द्वारा कैसे जॉब मिलेगी, आपके लिए कौन सी जॉब परफेक्ट रहेगी। चूंकि मैंने तो बता दिया कि जॉब मिलती है, लेकिन ये वही बता पाएगा कि आपके लिए कौन सी जॉब परफेक्ट रहेगी, आपका बैकग्राउंड क्या, आपके अंदर स्किल कौन सी है। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गया आज का वीडियो। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।